इमाचल प्रदेश सचिवालय सेवाए कर्मचारी महासंध ने साफ किया है कि वह न तो डरे नहीं जुके हैं और नहीं बिके हैं आंदोलन फिलहाल स्थगित किया गया है महासंध के अध्यक्ष संजीव शर्मा ने कहा कि महासंध आज भी अपनी मांगो को लेकर अडिग है देखिए ये जो बैठक थी ये आम बैठक थी रुटीन बैठक थी हमारी और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारा 17 अगस्त को सेप्टेमर को एक जनरल ओस होना था लेकिन हमें 16 अगस्त को 16 सेप्टेमर को बला दिया गया और हमसे कहा गया कि आपको विदिन 7 डेज जो है मानिनी मुख्यमंत्री पार्ता के लिए बलाने वाले हैं तो उसको द्रिष्टी गत रखते होए हमने अपना जो प्रस्तावित जनरल ओस्ता वो पोस्ट पन कर दिया था और हमें जैसे कि कहा गया था कि एक वीक में टाइम दिये गया था उसके बाद हमें फिर 16 सेप्टेमर को कॉल आती है सेग्रेटी टू सीम की कि माननी मुख्यमंत्री की त्वियत खराब होगी है कुछ तो आप पार्तक लिए आ सकते हैं मुझे उन्होंने अथ्राइज किया है फिर हमारी 21 तारीक वारता हुई तो 21 को हमारी ने विस्तार पुर्वक सच्चिव मुख्यमंत्री आदिनी शेरीर आकेश कमरजी से वारता हुई उसके पर हमारी पहली जो मांग थी वो यही थी कि हमारे खिलाप जो प्रिविलेज मोशन और मेमो दिये गए हैं उसको वापस लिया जाए उसके बाद हमारी जो मुख्य मांगे थी जैसे कि DA की तीन किष्टे देना, एरियर देना, नए पेस्केल का एरियर देना और DA की जो ए एक साथ 2022 से हमारे जो 21 महीने का एरियर है, उसको रिलीज करना, तता और अन्या मांगे थी जैसे कि सेक्टेट पे जो भी सेक्टेट अलाउंस मिल रहा है, गौवर्णर उसको, कमीशन को, लोका युक्ता को, उसको सेक्टेट पे दिया जाए, इसी तरह अन्या की मांगे थी, कॉंट्रेक्ट की थी जो आउट्सोर्स की थी, इन पे चर्चा हुई, तो इन सारी बातों को लेक अब जैसे कि मानिनी मुख्यमंत्री अब अस्वस्त हैं, हमें बाहर से भी फोन आ रहे हैं, आप लोग मीडिया बंदू के भी फोन आए, कि आखिर क्या हो गया, क्या वाकी सच्चिवाले का जो यह अंदोलन था, यह खतम हो गया है, या सच्चिवाले के जो करमचारी लोग है यह डरगे हैं, या यह जुगे हैं, आखिर क्या वज़ा है, कि ना तो आपकी तरह से कोई स्टेटमेंट आ रही है, तो इसलिए मैं आपके बाद्यम से कह देना चाहता हूं, ना तो सच्चिवाले का करमचारी जुका है, ना ही सच्चिवाले का करमचारी डरा है, ना ही सच तरह से स्थगित किया है, इसके दो कारणे, पहला कारण एक तो मारी वारता चल रही है, कल भी हमारी कमर साब से बात हुई, कमर साब ने कहा है कि आप अपने डिमांड चार्टर दे दो, क्यूंकि मारी पांच एस्टेशन है, हमने तो पहले ही दे रखा था, सच्वाले सिवा क सर्मचारी संगठनी, जो सबस्क्राइब बड़ा संगठनी यहां का, जिसका मैं देख दूँ, हमने तो पहले ही जो अपना डिमांड चार्टर दे रखा था, लेकिन हमारे एक-दो जो हमारी संगठने उन्होंने नहीं दिया था, तो उन्होंने भी जो अपना डिमांड चा जाएगी तो अब हमारा आज जो मिटिंग थी हमारी इसी पर चर्चा हुई है अब हमने ये निरने लिया है कि भी ठीक है अगर मुख्य सची के साथ हमारी वारता हो जाती है बहुत जल्द यानि कि 30 या पहली को तो ठीक है और नंबर दो जैसे ही अगर माने नी मुख्य मंत्र जैसी स्वस्त होके आते हैं अगर 3-4 दिनों के अंदर वह में वारता के लिए बुला लेते हैं हुमारे जो इशु रिसॉल्ब हो जाते हैं तो हम कोई भी आगी कोई इस तरह की कारवाई नहीं करेंगे कोई रोश्ट परदर्शन नहीं करेंगे क्योंकि अगर मारी मांगे ह अगेंस जो है प्रिविलेज मोशन आया है दूसरा जो हमारे अगेंस जो है मेमो इशु हुआ है अभी हमें पता चला है आज ही निउस पेपर के माधियम से कि सच्चेवाले प्रशासन ने फिर से मेरे ख्याल से 15 दिन का टाइम और लिया है क्योंकि पिदान सभा से 15 दिन के तो अब हम देखते हैं कि इसमें क्या आगे निकल के आता है जो भी होगा वो हमने आज अपनी बैठक में हमने ये निर्णे ले लिया है पांचो एस्टेशन की मेरी अध्यक्षा या ओफसर एस्टेशन की गीता मैम है और यहां पर हमारे प्राइट सेक्टरी के तुलसी जी हैं और अमर जी हैं ड्राइवर एस्टेशन के क्लास फूर एस्टेशन के अपने टेक राम जी हैं तो हमने सबने ये निर्णे लिया है कि अगर हमारे को जब मानेनी मुख्य मंतरी अपना पद ग्रेंड कर लेंगे स्वास्तों के यह आ जाएंगे अगर वो तीन चार दिनों कंद्र में नीव लाएंगे तो हम फिर से अपना रोश प्यक्त करेंगे और जनर्राउस करेंगे और शिमला से कैमरमैन युगमार्ग टीवी